नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 18 अप्रैल 2024 दिन गुरुवार, चैत्र मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, दसवीं तिथि रहेगी। शाम को पाँच बजकर इक्कीस मिनट तक फिर एकादशी तिथि शुरू हो जाएगी। आश्लेषा नक्षत्र रहेगा सुबह सात बजकर सत्तावन मिनट तक, फिर मघा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा कर्क राशि में रहेंगे सुबह सात बजकर सत्तावन मिनट तक, फिर सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे। भगवान सूर्य मेष राशि में विराजमान है। अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट से दोपहर बारह बजकर छियालीस मिनट तक। राहु काल का समय होगा दोपहर एक बजकर अट्ठावन मिनट से दोपहर तीन बजकर पैंतीस मिनट तक। दिशा शूल है दक्षिण दिशा। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। अपने खर्चों को मेष राशि वाले कंट्रोल में रखें। धैर्य से काम करने का आज दिन है। रिश्तेदारों से मतभेद दूर होंगे। लंबी दूरी की यात्रा से बचें। कहीं दूर से अच्छी खबर प्राप्त होगी। व्यापार में नुकसान हो सकता है, सावधान रहें। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग हल्का लाल। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। वृष राशि, करियर को आगे बढ़ाने का समय है। परिवार में खुशियां बढ़ेंगी। मेहनत का अच्छा फल मिलेगा। पार्टनरशिप के काम में सफलता मिलेगी। जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होगा। व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। मिथुन राशि, कार्यक्षेत्र में स्थिति बेहतर होगी। पूरे उत्साह से आज काम करेंगे। प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता मिलेगी। कहीं दूर से अच्छी खबर प्राप्त होगी। शत्रुओं पर विजय मिलेगी। व्यापार में निवेश बढ़ाने का समय है। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। कर्क राशि, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। प्रॉपर्टी में निवेश का फैसला सोच समझ कर करें। आपका सम्मान बढ़ेगा। शिक्षा से जुड़े लोगों को लाभ होगा। नेगेटिव विचारों से मुक्ति मिलेगी। व्यापार में लाभ का योग बन रहा है। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग हल्का पीला। उपाय, किसी गरीब को दूध का दान करें।
सिंह राशि, हर काम सावधानी से करें। मन में टेंशन रहेगी। परिवार में मतभेद हो सकता है। धन लाभ के लिए किए गए प्रयास सफल होंगे। क्रोध से बचना होगा। व्यापार में नुकसान हो सकता है। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग मरून। उपाय, किसी गरीब को पीले फल दान करें। कन्या राशि, करियर को बढ़ाने का समय है। लंबी दूरी की यात्रा से बचें। आपके खर्चों में बढ़ोतरी होगी। जीवन में सुख बढ़ेगा। बड़े फैसले जल्दबाजी में ना करें। व्यापार में सफलता मिलेगी। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। अब वक्त है आपके सवाल का। हमें सवाल मिला है कमलेश पटेल का। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 17 फरवरी उन्नीस सौ छियानवे। जन्म का समय है दस बजकर पैंतालीस मिनट सुबह। जन्म स्थान सूरत का है। इनका सवाल ये है कि ये अपना बिजनेस करते हैं, व्यापार में कर्ज बढ़ रहा है, कर्ज से मुक्ति कब मिलेगी? कमलेश पटेल जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर कुंडली तैयार है। आपकी मेष लग्न की कुंडली है और मकर राशि है। आपका जन्म उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के चतुर्थ चरण में हुआ है। इस समय आपकी राहु की महादशा चल रही है, जो मई 2013 से शुरू हुई है और मई 2031 तक चलेगी। और राहु की महादशा में केतु की अंतर्दशा नवंबर 2023 से नवंबर 2024 तक चलेगी। कर्ज बढ़ रहा है, कर्ज से मुक्ति कब मिलेगी? देखिए, पहला काम तो यह है कि अब आगे से कर्ज लेने से बचने का प्रयास करिए, जिससे कि आपका कर्ज का बोझ ना बढ़े। और कर्ज से मुक्ति का समय शुरू होगा आपका इस साल नवंबर 2024 से। नवंबर 2024 से स्थिति अनुकूल होना शुरू होगी तो आप धीरे-धीरे कर्ज चुकाना शुरू करेंगे और अगर अच्छे से कोशिश करते रहेंगे तो अगले साल अक्टूबर 2025 तक कर्ज काफ़ी कुछ चुका लेंगे और बाकी का कर्ज आगे आने वाले दो सालों में चुकाने में कामयाब होंगे। यानी धीरे-धीरे करके कर्ज आपका चुकेगा। और धैर्य से मेहनत करने की ज़रूरत है। बहुत तेज़ गति से आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो परेशानी हो सकती है, तो धैर्य से आगे बढ़ना है। आपके दसवें घर का स्वामी शनि है और ग्यारहवें घर का भी स्वामी शनि है। शनि शैनः शैनः धीरे धीरे उन्नति कराता है, इसलिए धैर्य रखिए और ईमानदारी से पूरी मेहनत से काम करते रहिए। उपाय क्या करना है? पहला उपाय, आपके भाग्य स्थान का स्वामी बृहस्पति है। बृहस्पति का रत्न पुखराज, सवा ग्यारह ग्यारह रत्ती का पुखराज इंडेक्स फिंगर में सोने की अंगूठी में बृहस्पतिवार को धारण करें। दूसरा उपाय, कर्म स्थान का स्वामी शनि है। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए आपको हनुमान जी की पूजा करनी है। प्रतिदिन हनुमान चालीसा पढ़ें, हनुमान जी की पूजा करें। मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर में लाल मिठाई का प्रसाद चढ़ाकर गरीबों को प्रसाद बांटें। शनिवार के दिन सुंदरकांड का पाठ करें और कम से कम पांच गरीबों को भोजन दान करें। ये उपाय करना शुरू करिए, आप देखेंगे धीरे धीरे स्थिति आपके अनुकूल होती चली जाएगी। तुला राशि, किसी से उलझने से बचें। पैसा उधार लेकर निवेश ना करें। लोग आपकी बातों को महत्व देंगे। धन लाभ के लिए प्रयास बढ़ाना होगा। सेहत का ख्याल रखना होगा। व्यापार में नुकसान हो सकता है, सावधान रहें। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। वृश्चिक राशि, योजना बनाकर काम करने से फायदा होगा। नौकरी में उन्नति के अवसर मिलेंगे। आपके काम तेजी से होंगे। रुका हुआ पैसा मिलेगा। जल्दबाजी में फैसला करने से बचना होगा। व्यापार में स्थिति बेहतर होगी। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग हल्का लाल। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। धनु राशि, परिवार को समय देना होगा। जीवन में सुख सुविधाएं बढ़ेंगी। करियर में तरक्की के अवसर मिलेंगे। अपने खर्चों को कंट्रोल में रखना होगा। सेहत पर ध्यान देना होगा। व्यापार में विस्तार की योजना बनेगी। जरूरी टिप, धोखे से बचें। शुभ रंग हल्का पीला। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। मकर राशि, मित्रों की मदद से काम बनेंगे। जल्दबाजी में फैसला करने से बचें। धन सोच समझकर खर्च करना होगा। बेरोजगारों को नौकरी मिलेगी। काम में आ रही बाधाएं दूर होंगी। व्यापार के रुके हुए काम बनेंगे। जरूरी टिप, धैर्य रखें। शुभ रंग हल्का नीला। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें।
कुंभ राशि, वाणी का प्रयोग सोच समझ कर करें। धन लाभ के अवसर मिलेंगे। कार्यक्षेत्र में तेजी आएगी। नौकरी में प्रमोशन का योग है। तकनीकी का प्रयोग करने से लाभ होगा। व्यापार में स्थिति बेहतर होगी। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को चने की दाल दान करें। मीन राशि, रुके हुए काम पूरे होंगे। धन की स्थिति में सुधार होगा। अपने समय का पूरा उपयोग करना होगा। लंबी दूरी की यात्रा से बचें। परिवार से सपोर्ट मिलेगा। व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग गोल्डन। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। जिन लोगों का आज जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। आपका आने वाला साल शुभ हो। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।